नमस्कार दोस्तों, REMEDY UPDATES चैनल में आप सबका स्वागत है। सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए हमारे चैनल को ताकि नए नए वीडियो सीधे आप तक पहुंच सके। और साथ में लगे बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। दोस्तों, ठंड के मौसम में रंग बिरंगी सब्जियों के साथ ही हरी मटर को काफ़ी पसंद किया जाता है। मटर की मौजूदगी भोजन के प्रति आपको रुचि को दुगना जो कर देती है। सब्जी को या पुलाव, पराठे हो या पोहा, ठंड के दिनों में बगैर मटर के सब अधूरा ही होता है। अब आप मटर को इतना ही पसंद करते हैं तो चलिए आज हम आपको इसके फ़ायदे ही बता देते हैं। स्वाद, सेहत और सौंदर्य का अनोखा मिश्रण है दोस्तों हरी मटर। तो आइए जानते हैं हरी मटर के बेहतरीन फ़ायदे। दोस्तों, मटर खाने का सबसे बड़ा फ़ायदा यह है कि यह कोलेस्ट्रॉल की मात्रा को कम करता है और आपको मोटापे के साथ साथ अन्य कई बीमारी से बचाता है। यह ब्लड कोलेस्ट्रॉल को भी कम करता है। दोस्तों, क्योंकि यह शरीर में और रक्त में कोलेस्ट्रॉल के स्तर को कम करता है, इसलिए इसके सेवन से दिल की बीमारी का खतरा भी कम होता है। प्रतिदिन हरी मटर का सेवन करना आपके दिल को स्वस्थ रखने में सहायक होता है। आकार में भले ही छोटा मटर छोटा हो, लेकिन यह कैंसर जैसी बीमारी से भी आपको छुटकारा छुटकारा दिला सकता है। इसे नियमित खाने से कैंसर की बीमारी को का खतरा कम होता है। खास तौर से पेट के कैंसर के लिए मटर बहुत ही लाभकारी है। मटर के दाने फाइबर से भरपूर होते हैं जो आपको ऊर्जावान बनाए रखते हैं। हरी मटर को नियमित खाने से आप लंबे समय तक जवान नजर आते हैं और बढ़ती उम्र का असर जल्दी दिखाई नहीं देता। गर्भवती महिलाओं के लिए हरी मटर काफ़ी फायदेमंद है। यह गर्भवती महिला के साथ साथ भ्रूण को भी पर्याप्त पोषण देती है। इसके अलावा सामान्य महिलाओं में माहवारी की समस्याओं में से छुटकारा दिलाने में भी मटर सहायक होती है। हरी मटर में प्रोटीन के साथ ही विटामिन के की मात्रा भरपूर होती है, जो हड्डियों की बीमारियों और खासतौर से ऑस्टियोपोरोसिस से बचाव करने में सहायक होती है। अगर आप चेहरे पर झाइयों से परेशान हैं तो मटर के पेस्ट को चेहरे पर लगाकर आधे घंटे के बाद धो लें दोस्तों। प्रतिदिन इस प्रयोग को करें। अन्य दिनों में मटर के आटे का प्रयोग भी कर सकते हैं। अगर आपके चेहरे पर कोई दाग है तो मटर के दानों का दरदरा पेस्ट त्वचा के लिए बेहतरीन स्क्रब है। इससे आपकी त्वचा को पोषण मिलेगा और चेहरा बेदाग होगा और धीरे धीरे चेहरे की चमक बढ़ती जाएगी। यदि आपको लगता है कि आप रोजाना की छोटी छोटी चीज़ें याद नहीं रख पाते तो हरी मटर का नियमित सेवन कीजिए। यह आपकी स्मरण शक्ति को बढ़ाने में मदद करेगी। शरीर के किसी भी स्थान पर जल जाने की स्थिति में मटर के दानों का महीन लेप लगाने से आराम मिलता है। यह जले हुए स्थान पर ठंडक प्रदान करने के साथ साथ घाव को बढ़ने से भी रोकता है। तो दोस्तों, ये थे हरी मटर खाने के फ़ायदे। आगे भी हम आपके लिए ऐसे आयुर्वेदिक नुस्खे लेकर आते रहेंगे। इसके लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और साथ में लगे बेल आइकन को दोस्तों जरूर दबा देना ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन भी सबसे पहले आपको मिल सके। अब अपने दोस्त को इजाज़त दीजिए, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।